मंच पर पदारे हुए सारे नेतागंड और यहां पर मौझूद सभी मेडिया के दोस्तों और जो इस हमारे इंडिया गटवन्दन में जो आये हुए वो सभी नेता लोग इस चोधी मीटिंग में 28 पार्टी ने हिस्सा लिया और 28 पार्टी के नेता लोग अपने अपने विचार को कमीटी के सामने याने गटवन्दन के सामने रखा और ये खुशी की बात है सभी ने का काम चलना चाहिए और लोगों के हित में सब मिलके किस ड़क से अपने को एजिटेशन करना है या जो भी इश्यूस है उसको उठाना है तो ये सारे देश में कम से कम आट-दस मीटिंग सभी मिलके करने का एक निर्णे हुआ और लोगों को ये मालूम करना चरूरी समझे कि गटबंदन के लोग अगर एक मंच पे नहीं है का एक निर्णे हुआ और लोगों को ये मालूम करना चरूरी समझे कि गटबंदन के लोग अगर एक मंच पे नहीं है का एक निर्णे हुआ आप लोगों को ये मालूम करना ज़रूरी समझे गटवनन के लोग अगर एक मंच पे नहीं है का एक निर्णे हुआ आप लोगों को ये मालूम करना ज़रूरी समझे गटवनन के लोग अगर एक मंच पे नहीं है का एक निर्णे हुआ आप लोगों को अना, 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 आप लो मिल के लोग को अगर बचाना है तो हम सब लोग मिल के लड़ना होगा और इस लड़ाई के लिए सभी लोग त्यार है और यह पहली बार है हिंदुस्तान के इधियास में डिमोक्रिटिक एक प्रोसेस में कि जो मुद्दा हमने हाउस में उठाया था वो कोई गलत मुद्दा नहीं था वो मुद्दा यही था कि जो लोग सदन के अंदर आये वो कैसा आये और किसने उनको लाया और किस ढंक से वो सब तरफ जाके स्लोगन दिये सबी किये लेकिन उनके जो मुद्दे थे वो लोकसभा में उन्होंने अपने आवाज से उठाया था हम पहले से भी यही कह रहे हैं कि हो मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर सदन में आये जो घटनाय घटी है उसके बारे में सदन को अवगत कराये मालूमात कराये लोकसभा को और राज्यसभा को लेकिन उन्होंने नहीं माना मेरे को समझ में नहीं आता सदन इदर चल रहा है यह लोग आमदाभाद में बिल्डिंग इनौकरेशन जाते हैं सदन इदर चल रहा है मोदी जी वह अपने कांसुल्सी में जाके घूमते हैं यह क्या है ऐसा कभी नहीं हुआ सदन यहां देश में रहे के और सभी तरफ अपने बहाशन देने लेगे लेकिन पर्रॉप्मेंट में क्यों नहीं आए लोकसभा और राजसभा में क्यों नहीं आए तो यह जो उनकी मन्शा है कि डेमोक्रसी को खतम करना अगर नहीं गए तो क्या होने वाला को कौन पूछने वाला है और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंड करके भार निकाले कि यह पहला इंसिडेंट है कि देश में इतने लोकों को आज तक किसी ने सस्पेंड नहीं किया था यह सरकार ने प्रोच्शा देकर सस्पेंड करने के लिए लगाए यह बड़ी बुरी बात है और इसके लिए हम लड़िंगे मैदान में जाएंगे और जो आज प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर समझ रहे कि हमारे शिवाए हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमीं उकमत करने के लाइक है यह उनका समझ है इस समझ को खतम करने के लिए हम सब एक होए है एक होकर आज बहुत निरने लिए हैं एक तो एक सो एकावन लोकों के बारे में और दूसरा जो है सब मिलके प्रोटेस्ट करना और आल इंडिया प्रोटेस्ट बाविस तारिक को बाविस डिसंबर को यह जितने भी सस्पेंशन हो गए उनके बारे में यह चलेगा और तीसरी बात यह है कि जो इंडिया गट बंदन का एक मुद्दा है कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेरिंग का भी हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझोता करेंगे अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता उसके लिए फिर यहां पर हमारे जो इंडिया के टुबंदन के नेता लोग है उसको वो डिसाइड करेंगे और बहुत से जगे जो हर एक पार्टी एक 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 जो है वो ठीक डंग से है अब चाहे वो तमिलनाडू में हो केरणा में हो करनाटक में हो या तेलंगाना में हो बिहार में हो अब जो मुद्दा है इसका यूपी में वो भी सुलच जाएगा और बाकी का दिल्ली या पंजाब का है वो समस्या को भी किस डंग से सुल जाना यह भी बात बात में तई हो जाएगी तो यह हमने तई करके यह मीटिंग करा मुझे खुशी है कि इस मीटिंग के अठाविस पार्टी के नेतालों और सभी दिगज यहां जो बैटे हैं वो सभी ने कॉपरेट किया और कॉपरेट करके इस मीटिंग को एसेश भी बनाया इसलिए मैं उन सब को हार्दिक बदाई देता हूँ उन सब को धन्यवाद देता हूँ कि वो इस और भी आगे बढ़के देश में इस गटवंदन को मजबूत करके चलाएंगे इतना ही कहिके मेरे दोश कि अपूच में लुप न दो न न प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फाइदा है? तो इसलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़के हम मैजॉर्टी लाने की कोशिश करेंगे और बीजेपी आज जो और मोधी जी बहुत इतना एक दो तीन एलेक्शन होने के बाद उनको तो इतना कमंड आया है कि अब देश में मेरे शिवा रहूं प्रचार करते हैं तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे अगर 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 कित्ते बार बोलूं कि एक बोल रहा हूं पहले हम जीतेंगे उसके बाद में हमारे एंपीज आकर क्या कर सकते हैं डेमोक्राटिक प्रोसेस में वो हो जाएगा पहले हमारे कुछ चिंता है जीतने की और आप लोग सभी उस दिशा में सोचिये नहीं कि उन्होंने ये बोला हमने ये बोला ये तो हमारी इंटरनल बात है उसमें कोई ये नहीं है थैंक्यू आज के बैठक के बाद सभी पार्टियों ने ये गुजारिश की घर्गेजी से कि वो आपको ब्रीफ करें जो मुद्धे उठाए गए थे इस बैठक में उसकी जानकारी आपको घर्गेजी ने दी हैं इसके अलावा जैसे कि उन्होंने कहा हैं बाइस तारीक को सारे देश में सभी राज्यों में प्रोटेस्ट होंगे जो 151 MP अब तक सस्पेंड हुए हैं इंडिया पार्टी के MPs जो लोकसभा में और राज्यसभा में उनको सस्पेंड किया गया है उसको लेकर सारे देश भर में प्रोटेस्ट की जाएगी शुक्रिया